हेलो मैं दियर फ्रेंड्स वेलकम बैक टू एवर्ग्रीन बुटीक और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आए हूँ पाकिस्तानी गोटा वर्ग और ये किसी की दिमांड के उपर वीडियो आई है काफी सारे कल मुझे मैसेज आए थे मैं नाम नहीं बता सकती तो ये सेल वीडियो है I think 3-4 डिजाइन एड किये है इसमें शिफॉन फैब्रिक के उपर पकिस्तानी गोटा वर्ग है तो आपको जो भी डिजाइन अच्छा लगे प्राइस उसका कॉर्णर में मेंशन रहेगा फ्री शिपिंग रहेगी औल ओवर इंडिया तो आप जो भी लक्जरी प्यो शिफॉन के उपर है एक बैंबर्ग शिफॉन है और कुछ डिजाइन इसके उपर सिल्क फैब्रिक के उपर है तो दिखें सबसे पहले मैं आपको यह दिखा रही हूँ यह गोटब वर्क है डोरी गोटब वर्क है यह गोल्डन कलर का गोटब है बंदेज में यह फैब्रिक है देख सकते हैं आप इसका डिजाइन अनिस्टेज पैटन है यह यह स्लीव जा गई और ट्रिपल शेड में इसका दुपटा रहता है पहुत वीडियो की है इस डिजाइन के उपर मैंने लेकिन अभी स्टॉक नहीं है यह कुछ पीसिस ही थे तो यह मैंने सेल वीडियो में एड़ किये है अभी जिससे भी ओर्डर करना है जल्दी से बस स्क्रीन शॉट लेकर वाच्सिप नमबर पर सेंड कर दीजेगा शेड रेड़ कलर है यह स्लीव सभी में अलग से आएगी यह वाले डिजाइन में सभी में अलग से दुपट्टा ट्रिप्टल शेड यलो ग्रीन रैड यह दुपट्टा हो गया अब इसमें पेंक शेड है यह दिखें पिंक कलर है यह इसकी स्लीव और यह दुपट्टा है परपिल ग्रीन और पिंक शेड में शेड भी आप देख सकते हैं बहुत प्यारे हैं कलर कंट्रास्ट बहुत खुबसूरत है बस आपको जो भी अच्छा लगे जल्दी से उसका स्क्रीन शॉट ले लीजेगा अब यह देखें यह भी ब्लैक है दुपट्टा ट्रिपल शेड है गोटब वर्क आगया यह इस तरह का डिजाइन है यह स्लीज और यह इसका दुपट्टा है और इंज पिंक और ब्लैक शेड में यहां मैंने आपको डिजाइन नमबर वन दिखा दिया है अब मैं आपको यह दिखा रहे हूँ शिफ़ान फैब्रिक है यह भी LCD गोटब वोक है इसमें स्लीज साइड में रहेगी विर्थ मैं आपको बता दूँगी तो प्लीज वो ही लोग ओडर करियेगा जिसके साइजेज में हो क्योंकि साइड में स्लीज रहती है तो 23-24 दामंता के स्टेज जो जाता है बागी इसका मैं आपको बता दूँगी थोड़ा बहुत अगर कम जादा भी है यह बैक साइड है यह फ्रांट साइड है इसके मैं आपको विर्थ चेक करके बता देती हूँ स्लीज तक कितनी विर्थ आ रही है फुल विर्थ आ रही है 26 और यह जितना एमडरेड़ पार्ट है यह 24 आ रहा है दामन वाला पार्ट 24 आ रहा है बागी 26 आ रहे है विर्थ साइड में स्लीज अलग है बैक साइड मैंने आपको दिखा दिया यह सबसे कम वाला था बागी और ब्रॉड ही रहेंगे यह इसका दुपट्टा होट पैंक शेड है यह शिफॉन फाब्रिक में दुपट्टा अब यह देखें रस्ट सा कलर है यह डिजाइन सेम रहेगा बैक साइड है बैक साइड पे बूटे है फ्रेंट साइड के ओपर फुल वर्क हो रहा है सारा गोटा वर्क है बहुत खुपसूरती के साथ सब यह वर्क होता है देख सकने हैं इस तरीके से यह इसका दुपट्टा बूटे आएंगे उपर और पल्लू पे बॉर्डर आ रहा है अब यह देखें डार्क पॉपल शेड है यह बैक साइड साइड में स्लीज यह फ्रेंट साइड है मैं खरीब से भी दिखाती हूँ आपको दिखें इस तरह का सारा यह गोटा वर्क है यह इसका दुपटा आ गया उपर तक सब बूटे आ रहे हैं अब यह भी होट पिंग कलर है अब यह बैक साइड है यह यह फ्रेंट साइड है साइड में स्लीज बहुत फाइन वर्क हुआवा होता है और सब हैंड वर्क है कुछ भी इसमें स्टिक करावा नहीं है यह इसका दुपटा आ गया उपर तक बूटे है अब यह मैंने आपको डिजाइन नंबर टू दिखा दिया अब यह दिखें कोटा में दुपटा है औरिजनल सारे पकिस्तानी पीसेज है ग्रे कलर है तारकशी वर्क भी है इसके उपर सेल्क फैब्रेक है यह बैक साइड में बूटे आ रहे है इस तरह यह फ्रन्ट साइड है इसमें आपको गोटा बॉग के साथ तारकशी वर्क दिख रहा होगा यह देख सकते हैं साइड में स्लीव्स के उपर भी तारकशी वर्क भी है गोटा वर्क भी है और यह इसका दुपटा अब इसमें यह लैमन कलर है यह दिखें बैक साइड के उपर बूटे अब यह फ्रन्ट साइड है इस पर भी गोटा वर्क के साथ आपको तारकशी वर्क मिल रहा है साइड में स्लीव्स के उपर वर्क और यह दुपटा है कोटा में कोटा कॉटन फैब्रिक है यह दुपटे पर वर्क आ रहा है बहुत अच्छा प्यारा लेमन शेड है यह तो यहां मैंने आपको डिजाइन नंबर थ्री दिखा दिया अब यह देखें ग्रे कलर है लक्जरी पियो शिफॉन फैब्रिक है बलकर इसमें एक पीस जोजट फैब्रिक का है पहले मैं वो दिखा रही हूं आपको प्राइज रेंज में देखिए काफी फर्क रहेगा डिजाइन समिलर है यह देखें यह और यह डिजाइन समिलर बनावा है फैब्रिक का फर्ख है यह जॉजट फैब्रिक है बनार्सी जॉजट है और यह लगजरी प्योशिफान फैब्रिक है तो पहले मैं आप जोग को जॉजट वाला ही दिखा रही हूं यह दामन पर वर्क आ रहा है 23 तक दामन आएगा मेरी ख्याल से मैं एक बार चेक कर लेती हूं दामन 23 ही रहेगा यह दामन का बॉडर है फिर यह निकलाइन है अब आप दुपट्टा देखें ट्रिपल शेड में दुपट्टा है दुपट्टा भी पकिस्तानी जॉजट फैब्रिक के उपर है और इंच यह मरून और यह ग्रीन शेड दुपट्टा कि इस तरह से वर्क है इसके उपर अब यह देखिया आप लक्जरी प्योशी फॉन वाला देखिये इतना तो यह स्लीप्स के लिए इन्होंने बॉर्डर बैक और फ्रंट के उपर दिया है बागी का फिर यह दामन है 31 वेर्थ है दामन की तो उसमें इसली 24 25 26 दामन तक स्टेश्ड हो जाएगा यह निकलाइन के उपर वर्क है लक्जरी प्योशिफॉन में ही दुपट्टा है बंधेज में ट्रिप्टल शेड बहुत खुपसूरत सा पिंक है लाइट पीच कलर और ग्रे ग्रेश ब्लैक शेड होगा यह एक्जेटली ग्रेश ब्लैक कलर है तो यह शेड हो गया यहां से आप इसका स्क्रेंशॉट ले सकते हैं अब मैं आपको इसमें शेड दिखा दे रही हूं दो रस्ट कलर है यह दिखें यह रस्ट शेड है दुपटे दोनों के अलग रहेंगे बंधेज में दुपटे हैं यह देख लीजिए बॉडर पर सारा गोटा वर्क आ रहा है फ्रंट साइड पर पत्ती लगी है फिर हैवी निकलाइन है स्लीप्स के उप़ बॉडर और दुपटे के लैंग वाइस इस तरह का बॉडर है और पल्लू पर ब्रॉड बॉडर आ रहा है पल्लू पर यह बॉडर है तो सब देख सकते हैं हाथ का काम हुआ है कि इसका दुपट्टा देख लें मौफ क्रीम पीच और रस्ट कलर फो शेड आ रहे हैं दुपट्टे में अब इसका मैं आपको दूसरा दुपट्टा दिखा रही हूं शर्ट का कलर तो सेम ही है इस तरह से इसमें देखें आप लेमन ग्रे और रस्ट कलर आ रहा है दुपट्टा हो गया अब आप ब्लैक शेड देख लीजिए दो ब्लैक हैं दोनों की दुपट्टो में फर्क है एक रैड यलो और ब्लैक शेड में है और एक पेस्टल पिंक रानी पिंक कलर और ब्लैक कलर इस तरह का शेड है ब्लैक में भी थोड़ा लाइट डाक में भी फर्क है यह थोड़ा लाइट शेड है यह इसका दुपट्टा शेड आप चेक कर लें यह शेड आएंगे यह दुपट्टे का डिजाइन डिजाइन समयला रहे शेड दिखाना है बस अब यह दूसरा ब्लैक शेड आगे थोड़ा डाक है इसका दुपट्टा देखें आप रैड यलो ब्लैक शेड में यह दुपट्टा आ गया अब एक लास्ट है यह थोड़ा पिंकिश पॉपल शेड आ पिंक में पॉपल मिला दें उस तरह का कलर है मोप टाइप शेड है लग्जरी प्योश फैब्रेक है सारा अभी विर्थ इसकी और बढ़ेगी क्योंकि प्योर फैब्रेक है यह दामन का दामन का बॉडर दिखा दिया मैंने आपको इस तरह से फिर नेक लाइन पट्टा देख लिजे यह लो क्रीम और पपिल टोन के ओपर दुपट्टा है इस तरह से विर्थ काफी अच्छी है देखें जितना यह बॉडर है देख सकते हैं यह दुपटे की विर्थ है प्यो शिफॉन फैब्रेक है अभी आईरन होके और यह खुल जाएगा फैब्रेक तो यह इस वीडियो का लास् अच्छा लगा हो जल्दी से स्क्रींशॉट लें वाट्सिप नंबर पर सेंड करें और प्लीज चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो स्टेक कियर अलाहफेज